जैसिया राम गुरु जैसिया राम कहां से हऊ नाखपूर से बोलो गुरु जी ये पुछना था जो हनमान जी ने रामायन लिखे थे पत्थर पर और बोला जाता है कि उन्होंने डाल दिया था पानी के अंदर समुद्र में तो फिर बाकी जो चीजे लिखी हुई है राम जी क के बारे में तो वो कैसे आगे आई बहुत अच्छा प्रश्म ताली बजाओ श्री अनमान जी ने अपने नाकूनों से रामाइड लिखी पत्थर पर सिला पर उसका नाम पड़ा हनमन नाटकम क्या है बड़ी-बड़ी सिलाओं पर जब रामाइड को लिखा तो बालमी की जी क है रामाइड पढ़ी तो बालमीक जी रामाइड पहले लिख चुके थे स्रीमत बालमी की है रामाइड उन्होंने पढ़ी तो उन्होंने लगा कि इस रामाइड के सामने हमारी रामाइड तो फीकी है और फीकी भला क्यों ना हो जिनके साथ 2400 घंटे स्री अनमान जी रहे हो पहले बचन दो कि हम जो मांगेंगे वो आप दोगे हनुमाण जी बोले मांगो बोले महराज आपने जो रामाढ लिखी है उसको आप पानी में रुबा दो नई तो हमारी रामाढ को कोई नहीं पूछेगा आपकी रामाढ के सामने सब फीका है हनमान जी बचन दे चुके थे तो बोले देखो भई हम बचन देते हैं रामाड तो हम विसर्जित कर देंगे लेकिन हम तुम्हें स्राप भी दे रहे जो तुम्हारे मन में बात आई है ये कलियुक के लोगों जैसा मतसर आ गया है इर्शा, जलन और ऐसी आदत कलियुक के लोगों में ज्यादा होती है तो हम तुम्हें आज ही स्राप दे रहे कि अब हमारी इसी रामाड को लिखने के लिए तुम्हें पुना कलियुक में जन्मे लेना पड़ेगा वही बालमीक जी तुलसी दास बने है तो बालमीक तुलसी भए कलिकुल के हेत निस्तार बालमीक तुलसी भए बालमीक तुलसी दास हा तो वही बालमीक जी तुलसी दास जी बने अब दूसरा आपने कहा था कि पर सब कैंसे पता है तो लिखने बाले तुलसी दास जी लिखवाने बाले हनमान जी इसलिए पता तब तो गोष्वामी जी कहते कभी न हूँ ना मैं चतुर कहा हूँ ना तो मैं कभी हूँ ना चतुर कहलाता हूँ तो लिखवाने बाले कौन? लिखने बाले कौन? गोष्वामी तुलसिदाज जी इसलिए वो सभी गुप्त रहस्यों के बारे में तुलसी दाज जी ने लिखा है और इसलिए बालमी की रामार से ज्यादा रामचरत मानस का प्रचलन है